भारत का सिच्छा मंत्री कौन है ? बताई Pie Marati का नाम बताईए अल्फाबेट का नाम है ? अब बताईए क्या थे हो ? सेवन में बिहार के मुख मंत्री कौन है हमाल पाजर को सem तरशा है हमें आपिशम क्या कर सकते हैं टीक में हमारे स्कूल में कोई वी फंड नहीं आया है ठीक हैं हमारे दो साल से जब मैं परवारी बना हूं दो साल में ही रूपी अभी मेरा खाता भी नील है देमित monopol क कर सकता है टीचर हमारी स्कूल में आई यह नहीं दर पढ़ान में हम क्या कर सकते हैं अभी मैं इसका काम समुच्छे डीलिंग रहे होगा ते कौन करगा दीन वर सो अफिस में लगे होगा कैसे हम बच्छा को आप यहां बदली कर दिया गया दो मैंना फेल दो मैंना फेले बहुत परचायत में हूँ और यहां से मैं कुछ आपको एक अजूबा चीज़ दिखाऊंगा जहां मास्टर तो हैं बड़ बच्चे नहीं है आखिर मास्टर साहिब किसको पढ़ाते होंगे या फिर किसी और चीज़ को पढ़ाते हैं कैसे होता होगा पढ़ाई क्या भिकास हो रह हैं तो चलिए मैं आप से मास्टर साहब से मिलता हूं यहां पर आप देख सकते छोटे बच्य है और बच्य कमझे खेलतेça shell रहे हैं और यह कलास्रूम देखिए खाली पड़ा हुआ है मास्टर साहब नहीं है और इधर भी क्या है नहीं है इसमें भी कोई बच्चा नहीं है इसमें सर कौन है परभारी यहां क्या जी बच्च प्रश्ण है सरकारी असकूल आपका है बर बच्चे क्यों नहीं आते हैं बच्च आसरे दूमएनप फंपर नीबिया ओस्धार चाहसी ृत क्यार्याय मिला कि यहां पर पढ़ाइए टूर्फ यह यहां पर कितने चल्ता मतलब क्ले चलता है तो मतलब टीचर अभी है तो तीन बच्चे वान से फाइब तक तो आ सकते थे कुछ भी बच्चे सब बच्चे क्यों कहा कि हमरा बच्चा पढ़ाना है दूगों टीजर क्या पढ़ागा आप तो पर आपको प्रतेक दिन आपको ऑफिस का समरागा तो आप कभी सिकायत दिये थे दो मेना पहले दिये हुए ओफिस में कुछ सुनता नहीं है क्या करें बताइए इसके लिए आप डियम से मिले थे यह अपना जाएंगे बी यर सी मेरा ओफिस परता चनन हम अपना ओफिस जाएंगे ने कि हम डियम से नहीं जा सकते ठीक है अभी आप फिलाल हाल फिलाल में देखे होंगे कि वीडियो बालगुदर पंचाय से बाइडल हुआ था किस तरीके से जाज चल रहा हूँ आपको पता होगा और इस अस्थिती में आप पक्रे जाएएगा तो आपर क्या होगा या तो आप क्या हम क्या कर सकते हैं टीचर ह परी थुसरी बात है कि यहां पर दекऊंट इसकूल में कोई भी फंड नहीं कोई खने नहीं कुस भी नहीं है पिछले बार रटाया होगा कुछ भी नहीं करोना से पहले जो परवारी थे जिनका वो जिमान इभा रहे थे अब उन्होंने क्या विकास किया यह आप तस्बीरों में देख सकते हैं थोड़ा सा मैं कहूंगा निकल कर क्या अखिर यह क्या सिच्वेशन है और मेरा निवेदन है कि लखी सराय संजे कुमा डियम से भी निवेदन है कि थोड़ा सा गोहरी गराम पंचायद भी आकर देख ले और अपना स्कूल का क्या विवस्था चल रहा है उससे भी आपको पता चल रहा है रूबरू होगा फिलाल अभी और भी हम आपको दिखाएंगे कि वात्रूम का वि अभी बुड़े खराब हो रहा है और खराब करेंगे कौन उसका जिम्मेवारी कौन लेगा यह सबसे बड़ा सवाल है देखिए नितिस्कुमार जी आपका जो आप फंड निकालते जो रोजगार निकालते हैं कि सब सिच्छा अभ्यान सब पढ़ेगा सब बढ़ेगा लेक देखिए क्लास में देखिए उड़े बेंच खाली परा हुआ है बस आगे से दो चार को बच्चा दिख रहा है बाकी बाद क्या पढ़ाई होती होगी इस बच्चों को क्या हाल होता होगा क्या इनके भविस के साथ ठेलवार किया जा रहा है आप तस्वीरों में आप कुछ कर नहीं पाएंगे आगे चल कर इसका क्या भविस होगा ये तैय आप कर सकते हैं कहा जाता है कि सिच्छा एक ऐसा चीज है जो पाकर कुछ बड़े पदों पर चला जाता है लेकिन यहां पर छोटे-छोटे बच्चों का हाल पुरा खरावे ना तो ड्रेस है विदाव अभी आता है दूब मेडम अभी क्या पढ़ा रही थी अभी पांच को अभी तो कुछ पढ़ाए हो नहीं रहा था हो रहा था अभी तो आप खेल रहे थे बाहर में पढ़ाए हो रही था नहीं हो रहा था तो बच्च क्या पढ़ाते है मेडम मेडम आता है मेडम इसकूल प पता है की का नहीं पता है का शिच्छा मंत्री राजपाल का नाम इदेखिए ये पड़ाई है कुछ भी नहीं पता है और भी हम बचियों से जाने का भी प्रयास करें गें क्या नाम किक्रशों के पड़ते हो दमे बिहार के मुख मंत्री कौन है छाओ practical के सिछह मंतरी के बारे में पता है भारत के सिछह मंतरी कौन रहा है अब सोचिए आखिर मेडम कलास तो लेती हैं लेकिन बच्चों को क्या ग्यांग देती हैं यह मैडम से अब जाने पर्यास करें गए मैडम थोड़ा अंदर आजए गा कहांगे बच्चों को कुछ पता नहीं है बिहार के मुखमंत्री के बारे में पता नहीं है सिछामंत्री का पता नहीं है तो बच्चे क्या पढ़ाएंगे क्या पढ़ाते ढ़ितर क्लास में बात करतें आप से हम क्लास में इंट्री केज़ें क्लास में मैं देली पर आते हैं पढ़ने के लिए आते हैं डेली पढ़ने के लिए नहीं आते हैं फैसे ब्यास की आ洦 के नहीं तु targeting Meg गहाओ है आप вас है तो कि सब्बकिट एक हंरud peem कि आप अपका लाश में पूछेंगे बाहर में खरा रही है तो बाहर में आप क्या बाव बताईए बच्चा को उसको तो आप अभी बता सकते हैं न तो बौड पर आईएगा तभी तो हम पूछेंगे अप यहां पर क्या लिखेंगा वह लिखा जाएगा कि जब हाल है यहां पर लिखिए चोक है चोक मंगबा लिजिए और बच्चों को लिखवाई यह थोड़ा सा जाने का भी हम आपसे परियास करेंगे आप क्या पढ़ाती है नहीं पढ़ाती है अभी आपको पता होगा कि हाली फिलाल में बल्गुदर पंचायत में किस तरह से म मैडम को पुछा गया था वह आपको पता होगा अब बच्चे के साथ भवीज के साथ खिलवार किजीए गात कैसे मसुदर अगर आपका बच्चा यहां परता तो आप ऐसे ही करती क्या आइए बाहरे में बात कर लेते हैं आई आपके अगर बच्चा यहां पर परता तो अब बात का सिच्छा मंतरी कौन है अधि का नाम बताइए अगर बेंजन का पता है किसको करते हैं अब अल्फाबेट पता है अल्फाबेट किसको करते हैं अब बताइए क्या राष्ट पढ़ाती होंगी मैं अब अब अंदाजा लगाईए अब इनी से पुछा गया सवाल तो सवाल का जवाब नहीं दे रही है तो कैसे पढ़ाई होता होगा आप अंदाजा खुदी किजिए किस तरीके से बच्चों का साथ खिलबार किया जाता है सर रेजिस्टर थूरा सा दिखाईए तो कितने दिन जी तो फोकस किजिए तो रेजिस्टर पे अंदाजा आपको खुद लगा सकते हैं क्या हाल है यह एसकुल का मुझे तो लगता कुछ विकास का ही ही नहीं विकास के नामों पर सिर्फ औरgt लूटा गया है और यहां से सिर्फ भरश्टाचार क्या किया गया है। फोकस किजिए कि परते के दीन सिर्फ इतनेटनेट्र परजेंट होते हैं। रविबार का दिन शुट्टी है बाकी बार सब परजेंट हैं पिछले अभी पेज देख लीजिए चल ये रजिस्टर तो ठीक है बच्चे सर कितने नमंकित यहां फिलाल सर बरतमान में थोरा समय ग्रामीनों से भी जानने का परियास करूंगा कि आखिर बच्ची अपने क्यों नहीं भेजते अस्कुल पढ़ने के लिए जबकि इन नाम क्या हुआ है अपने बच्चे को यहां नहीं भेजते पढ़ने के लिए पढ़ाई नहीं होता है आपके नजरों के सामने होता हम लोग बहुत दूर से आते हैं हना तो हम लोगो नहीं आता लेकिर आपको आपको तो पता होगा कि एस अस्कुल में क्या होता है क्या कितने बज़े तक स्कुल चलता है कितने बज़े तक मास्टर आते हैं क्या करते हैं अस्कुल में जब बच्चा नहीं रहता है यह तो आपको पता है जैसा कि देख रहे हैं कि गरामिन का करना कि यहां पर कुछ होता नहीं यहां पर जोला च्छाप मैडम को बना भेजा गया है, मास्टर को भेजा गया है, तो इसका बस कुछी दिन में आपको असर दिख जाएगा, कि आखिर इस अस्कूल का नतीजा क्या होने वाला है, मैं आसा करता हूँ, मैं DM साहब से भी हाँ जोर कर बिंती करता हूँ, एक बार इस अस्कूल का भी निरेच्छन क करें आपको idea पता चल जाएगा, बता दिजे, चलिए तो यहाँ पर हम पैखाना के बारे में जानेंगें बातरूम की व्यस्तिता क्या है, नहीं है उनने से बारे में हम सर से जानेंगे, कि अखिर यह कव से नहीं है, इसके बिश्तर BLACKों मैं यह क्या कहना चाते हैं उन्हीं यहां पर सर टंपी का भी व्यस्ता ने चापा कलमात रहा है जब से आप यह हैं तब से यह लाइट नहीं है या फिर उससे पहले का भी लाइट नहीं यहां पर जो है कोई वेवस्था बर सुधी रूप से नहीं है बच्चे यहां ग्रामी ने यहां का मतलब जो है तंग करते हैं जो कि मतलब खाने और पीने का जो ब्यवस्था रहता वह सब दिक्कत देते हैं या फिर उसमें तुरूटी या फिर उसमें बचाओ या फिर कोई ग्रामीन देख रहे कि नहीं तालार तोड़ दिया बच्चा कोई बच्चा तोड़ रहा क्या कर रहा कुछ भी करने गंड़ा सब्सक्राइब कर दिया है उदर देखिए गाता मने गोबर ठोका हुआ है इस्तिति यह है काने पर करते हैं उसे जगड़ा के जिए कितना जगड़ा है वह भी बगल का है आदमी हम जगड़ा क्यों करेंगे अभी अपने अप समझदारी चाहिए कि स्कूल मेरा है हमारे गा अखरी सवाल रहेगा जब आप यहां तैनात हैं क्या अगर सरकार की तरफ से कोई फंड निकलती है तो क्या यहां पर सुब्दा किया जाएगा जरू सुब्दा कि जितना फंड आएगा सारा सुब्दा बेवस्ता करेंगे पाइखाना हो बात लो मकिन जितना भी हो सारे टूजर के बवस्ता करेंगे उसमें कोई कवताई बरता नहीं जाएगा चले बहुत बहुत धन्यबाज जैसा की सर बता हैं कि मतलब यहां पर अगर सरकार के तरफ से कोई फंड आती है तो मैं जरूर बेवस्ता करवाओंगा फिलाल यहां के गरामीनों को थोरे सी समझदारी दिखाना है क्योंकि इनके घर का ये अस्कुल नहीं है ये सभी गरामीन जितने है उन्हीं का ये अस्कुल ये जनता का अस्कुल है और जनते का टेक्स से ये अस्कुल बनता है और चलता है अगर आप लोग नहीं समझ येग तो आपके एक कही न कहीं आप अपने बच्चों का भाविस कर रहे हैं जैसा कि आप से कुछ ग्रामीनों से एक बार फिर से पूछ लेना चाहते हैं आप तो पढ़े लिखें क्या लगता है यहां पर आप बच्चे को नहीं भेजेगें कल के डेट में प्राइबेट अस्कुल में पढ़ा रहे हैं तो आप कैसे बच्चे को अनुमानित होगा कि सरकारी अस्कुल में कैसे अनुभव दिया जाता है परिच्छागर एक्जाम आ रहा है तो उसकी कैसे त्यारी की जाएगी क्या टीसी मिल पाएगा बहुत सारे ऐसे सवाल है तो इस पर आपका क्या कहना है इस पर सब्सक्राइब को देखना चाहिए ना पढ़ाई हो रही है या ना हो रही है तेखे मानते हैं कि टीचर की गलती है हमने अभी जैसे कि प्रश्णी किये मैडम से हैं मैडम जवाब नहीं दे रही है लेकिन यह तो बनता है कि आप अपने बच्चे को कम से कम आश्कू जो भी जान रहा जो भी भी भूल जाएगा मेरे कहने का मतलब यह नहीं कि आप अगर पढ़ाई नहीं हो रही है तो आप बच्चे को पढ़ एक दिन भेदे कम से कम यहां पर अब सेंटी ना दर्सा है ताकि सर को भी यह सोचने लगे जवाब देहीं उनको होता है करने में समय उसका पार हो जाता है क्या जानता उसको सवाल बताए आप भी तब पूछें मेडम का तो स्थिति हम देख लिए वो तो आपको खुद दो दिन के बाद दो से तिन दिन के बाद आपको कुछ असर पर जागा आग भी फिलाल हो सकता नहीं भी असर परे क्योंकि अभी साबन का महना चल रहा है उसमें सारे को ड्यूटी दिया गया है सुरच्छित के लिए ताकि कहीं किसी को प्रोब्लम ना हो तो इसके लिए भी हो सकता असर ना पड़े लेकिन जैसे हैं मुझे लगता है कि यह खबर चलेगी और अगर डियम साहब देख लिए तो उसके बाद भी आपका जीमबारी बमता है कि मैं कम से कम अपना अस्कूल है यही किसी का स्कूल नहीं धो आपी लोग का स्कूल है यह मां समझे कि सर अपने पैसे से खर्च करके बनवाए हैं ऐसी कोई बात नहीं है है ना सर को जहां हो सके हो आप सपोर्ट कीजिए सपोर्ट अगर नहीं कीजिएगा तो कल के डेट में यह आपके बच्चों का भविष भी बरबाद कर सकते हैं सपोर्ट नहीं रहता है तो इसकूल बंद कर वादेता टोटल पूरा टीचर के भागा जटा मार के सपोर्ट है तब तो चल रहा है भी तब कहीं एक प्रश्ण और बनता है यह सही बात बोल रहे हैं कम से कम सब्था में दो यह तिन दिन जरूर पर रजेंट करवाएं तब ही जैसा कि सर बताए कि यहां पर कोई वेवस्था नहीं है पैखाना भी सही नहीं है नकल लेनवा टोटी कुछ भी नहीं है तो उसको भी हम आपको दिखाते हैं सर किधर है बातरूम अधर कुछ तो होगा पुरानी आई तृफान आये मैं आपको दिखाता हूं आकर यहां का ब्यवस्था कैसा है नहीं है देखिए यहां का hy brain पुराना बहुत लगता है क्पैसे यह ऐसी पड़ा लिखा हुआ है झाल बहुत-बहुत पद है जैसा कि आप देख सकते हैं कर आए हम आपको रूबरूब करवाएंगे देखिए थोड़ा सब्सक्राइब कैमेरा में से कहेंगे दिखाई आगे जाकर कहां पर है जुम कर दीजिए आगे है यहीं से आप पता लगाए कि उस बाथरूम का क्या हाल होता हुआ कैसे बच्चे और बच्ची जाएंगे जब पहले ही प्रिंस्पल काम नहीं कर पाएं तो सकेंड वाले आएंगे तो क्या कर पाएंगे यह आपको अंदाजा आप खुल से लगाएंगे जबकि करोना का यह जब माल चल रहा था तो उस समय से सरकार की तरफ से कोई भी फंड नहीं आया है हला तक हो सके मैं फिर से बिंती करता हूँ बार बार अपिल कर रहा हूँ कि बच अपने ग्रामीन छेतर के जो भी बच्चे हैं जो भी गार्जियन से वो अपने बच्चे को जरूर भेजे ताकि अस्कूल का पढ़ाई फिर से चालू हो और वेवस्था सुधर जाए जैसा क कि अस्कूल की बच्चोल, कुआ हो सब्स्सा हा हूँ